नमस्कार दोस्तों, और आपका स्वागत है इस चैनल के ऊपर। आज हम बात करेंगे Exide Industries और HDFC Life के बीच में जो डील हुई है उसका क्या इंपैक्ट आया है दोनों stocks के ऊपर में। Exide Industries ने तो आज 15% का जंप लिया था, जिसके बाद दिन खत्म होने तक 5% पे वो आ गया था। इंट्राडे में बहुत ज़्यादा जंप हुई है आज Exide Industries में। साथ ही में HDFC Life जो ऑलरेडी एक बुलिश स्टॉक है उसको तो हमको देखना ही नहीं है, वो तो बहुत ही अच्छा स्टॉक है। हमने काफ़ी बार बात की है, इनफैक्ट एक साल से ही हम बोलते आ रहे हैं पॉडकास्ट के ऊपर में भी कि HDFC Life और या फिर इंश्योरेंस सेक्टर के जो भी stocks है वो काफ़ी अच्छे ऑप्शंस है इन्वेस्टमेंट के लिए। दोनों stocks हम देखेंगे और साथ ही में Nifty की भी बात कर लेते हैं। Nifty जो है वो कंटिन्यूअस अपना जो काम है वो करते जा रहा है, 18,000 के पास चल रहा है। अगर आपने फॉलो किया है हमें पिछले 2-3 महीनों से, तो हम कह रहे थे कि दिवाली के पहले जो है वो 18,000 का लेवल Nifty का ज़रूर आएगा। एक डेडिकेटेड एपिसोड भी इसके ऊपर मैं किया था, एक वीडियो किया था कि 18,000 क्यों आ सकता है। मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, उस वीडियो को आप रेफर कर सकते हैं। वैसे भी हम जनरली बात कर ही रहे हैं कि ये एक मेल्टअप फेज चल रहा है। Nifty 18,000, 18,500, 19,000 के भी आसपास जाते हुए दिख सकता है साल के एंड तक आपको, जिसके बाद हो सकता है कि एक डीप करेक्शन आए स्टॉक मार्केट्स में। आइए चलते हैं चार्ट्स पे। सबसे पहले एक बात कर लेते हैं Nifty के बारे में और उसके बाद हम आगे चलेंगे और बात करेंगे HDFC Life और एक्साइड की। तो ये है Nifty 50 का चार्ट। अब इसमें तो जैसे हम बात कर ही रहे हैं इतने महीनों से, 4-5 महीनों से, देखिए ये इस प्रकार के पैटर्न में Nifty ऊपर जाता रहा है। ये है करीबन फेब, मिड फेब का ये पीरियड है। उसके बाद में यहाँ तक हम आए हैं, यानी मिड मई तक ये जो फेज़ है ये साइडवेज चला। उसके बाद में फिर से ये 2 महीने जो है ये साइडवेज, जून से लेकर के यहाँ अगस्त की शुरुआत तक फिर से साइडवेज। तो ये दोनों जो फेजेस हैं इसको कहा जाता है एक्यूमुलेशन फेजेस। ये वो एक पीरियड होता है जहाँ पर स्टॉक या फिर इंडेक्स जो है वो मोमेंटम गैदर करता है और मोमेंटम मिलने के बाद में हमेशा इस प्रकार से अपसाइड जाते रहता है, मतलब higher highs and higher lows, इस प्रकार का फॉर्मेशन Nifty में चलते आ रहा है। आने वाले कुछ हफ्तों में हम किस प्रकार का मूवमेंट देख सकते हैं, मुझे तो लगता है ये जो अपवर्ड मूव हुआ है उसके बाद अब थोड़ा साइडवेज जा सकता है यहाँ से और फिर से एक बार वो जंप लेगा 18,000 के तरफ। तो अभी हो सकता है 17,500 के आसपास आकर के प्राइस साइड में चले और उसके बाद में एक बड़ा जंप ले ले, जैसा ये जंप हमने यहाँ देखा है, ये जंप यहाँ देखा है, इस प्रकार का एक बड़ा जंप लेकर के वो 18,000 का फिगर इस मतलब कुछ हो सकता है 2-3 महीने में या फिर 2 महीने में, जिस जिस पेस से चल रहा है Nifty, लग तो रहा है कि शायद एक महीने में ही आ जाए, लेकिन इतना प्रैक्टिकल नहीं रहेगा। वैसे कहना हो सकता है 2 महीने में 18,000 आ जाए। और दिवाली जो है वो इस बार थोड़ी शानदार हो सकती है as far as stock market investing and trading is concerned.
तो ये हुई बात Nifty की। जल्द से जल्द देख लेते हैं कि Exide Industries में किस प्रकार का माहौल बन रहा है और आज वहां पर क्या हुआ। Exide Industries जो है ये इसका ये जो लेवल है ये एक क्रिटिकल लेवल है दोस्तों। ये देखिए इस लेवल पे पहला यहाँ पर जो है सपोर्ट रहा है, राइट, ये जो लेवल है, और उसके बाद में यहाँ पर देखिए रेजिस्टेंस, तो ये है सब सपोर्ट वाले पॉइंट्स। उसके बाद में ये जो दो पॉइंट्स है ये है रेजिस्टेंस वाले पॉइंट। फिर से एक बार देखिए ब्रेकआउट हुआ, रिटेस्ट हुआ, ऊपर गया, फिर से यहाँ पर सपोर्ट है और अभी इस सपोर्ट के ऊपर प्राइस निकल गया है। तो एक काम करते हैं, एक ट्रेंड लाइन निकाल लेते हैं और एग्जैक्ट लेवल्स को हम मार्क कर लेंगे सो that हमें एक आइडिया मिल जाए किस प्रकार से मूवमेंट्स हो रही है। तो ये जो ट्रेंड लाइन है ये देखिए करीबन वन एटी वन पे है ये ट्रेंड लाइन, और 181 जो लेवल है, अभी तो प्राइस है 188 के ऊपर में, 181 जो लेवल है यहाँ पर हो सकता है प्राइस आकर के एक सपोर्ट ले, मतलब यहाँ नीचे आएगा इस प्रकार से, वहाँ से बाउंस लेकर के प्राइस जो है वो ऊपर की तरफ फिर से निकल सकता है। ये जो न्यूज़ आई है, न्यूज़ ये है कि Exide Industries का जो सब्सिडियरी है <clears throat> Exide लाइफ इंश्योरेंस, उसको टेक ओवर कर लिया है HDFC Life ने, ठीक है। तो HDFC Life बदले में कुछ 700 करोड़ रुपए भी देने वाला है और कुछ लगभग 8 करोड़ शेयर्स भी देने वाला है। HDFC Life के शेयर्स मिलेंगे Exide Industries को, मतलब Exide Industries की जो प्रमोटर है उनको मिलेंगे ये शेयर्स, मतलब पैसा भी आ रहा है, शेयर्स भी आ रहे हैं, यानी कैश रिच होने वाला है Exide Industries. तो उनके जो पेंडिंग प्रोजेक्ट्स हैं, जैसे लिथियम बैटरीज के जो प्रोजेक्ट्स हैं और बाकी जो प्रोजेक्ट्स हैं, देखिए पैसा आने के बाद में जो भी पुराने प्लान्स है वो सब अभी Exide Industries अपना लागू कर लेगा, उसके पीछे लग जाएगा, क्योंकि पैसा ही पैसा आने वाला है। तो उसके बाद में Exide Industries में तेज़ी जो है वो बरकरार रहेगी। वैसे भी stock market में तेज़ी है, साथ ही में ये जो न्यूज़ आई है इसके बाद भी तेज़ी रहेगी, लेकिन इमीडिएटली मुझे नहीं लगता कि हमने यहाँ इमीडिएटली बाय कर लेना चाहिए, क्योंकि थोड़ा कंजर्वेटिव माइंडसेट यूजुअली रहता है इस प्रकार के stocks में। आप करंट प्राइस पे भी बाय कर सकते हैं, इतना मतलब सोचने की बात नहीं है क्योंकि एक बुलिश मोमेंटम है। लेकिन मेरा ये मानना है कि देखिए पिछले दो दिनों से भी क्योंकि बुलिश एक्शन चलते हुए आ रहा है, अब पिछले दो दिनों से चल रहा है, इसका एक और मतलब आप निकाल सकते हैं कि न्यूज़ जो होती है वो डिस्काउंट होके आती है। पहले ही काफ़ी लोगों को पता था कि ये होने वाला है, इसीलिए स्टॉक में बाइंग आई और ऊपर ढकेला गया। फिर आज जब आ, मतलब बहुत ज़्यादा बाइंग आई तो बहुत ही ज़्यादा ऊपर प्राइस जा चुका था, पंद्रह परसेंट का एक मूव बनाया था, जब एंड हुआ मार्केट तब तक पाँच परसेंट का मूव मतलब उसके मूव पे ख़त्म हुआ Exide Industries का स्टॉक।
तो ये क्योंकि पिछले तीन दिनों से ऊपर जा रहा है तो मुझे ऐसा लगता है कि ये आ, मतलब थोड़ा ओवर एक्सटेंडेड हो गया है उसके मीडियन से, उसका जो एवरेज है उसके काफ़ी ऊपर गया है। इसलिए मुझे ऐसा लग रहा है कि हो सकता है ये 181 वाला ये जो आ, ये है, क्योंकि इसकी हिस्ट्री भी है, 181 की हिस्ट्री हम हमने अभी थोड़ी देर पहले देखा कि वहाँ पर कितना बड़ा सपोर्ट रहा है, कितना बड़ा रेजिस्टेंस रहा है, और ऐसे सिचुएशन में आ, हो सकता है कि 181 पे यहाँ पर थोड़ा लड़खड़ाते हुए प्राइस आए, एक दो दिन में ही नहीं आएगा, हो सकता है कुछ चार पाँच दिनों में यहाँ पर लड़खड़ाते हुए आए, उसके बाद में बाउंस लेकर के ऊपर जाए। तो मेरा ये मानना है कि 180 या 181 के आसपास में अगर आप बाय लगाते हैं या फिर उसके ऊपर वॉच रखते हैं तो आने वाले दिनों में वहां पर कुछ फायदा हो सकता है। टारगेट आप लेकर के चले, ये स्विंग हाई 190 ना, आज का जो स्विंग हाई था, आज का जो हाई था, इंटरडे का हाई था, वहां तक आप टारगेट लेकर के चल सकते हैं एक साइड में। HDFC Life की बात कर लेते हैं। देखिए HDFC Life तो one of my favourite stocks है। कोविड नाइन्टीन के फॉल के बाद में जब सबको लाइफ इंश्योरेंस का महत्व समझा तब से ही ये स्टॉक जो है, इनफैक्ट उसके पहले भी ये स्टॉक बुलिश ही रहा है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये स्टॉक एक बुलिश, मतलब ये जो इंक्लिनेशन है स्टॉक का, ये आप देखिए life insurance as a sector ही बहुत अच्छा है और अभी तो काफ़ी डिमांड आ चुकी है कोविड के बाद में लाइफ इंश्योरेंस को काफ़ी सारे लोग पॉलिसीज़ वगैरह निकालना चाहते हैं। इसके वजह से HDFC Life जो है वो एक ऑल टाइम मतलब एवरग्रीन टाइप का स्टॉक आप पकड़ के चलिए। आ, बाकी भी जो इंश्योरेंस सेक्टर के stocks है वो भी काफ़ी अच्छा करे। इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही बेहतरीन स्टॉक है, हायर हाइज हायर लोज में चल रहा है। ये हम मंथली टाइम फ्रेम देख रहे थे, आगे चलते हैं इसका डेली टाइम फ्रेम अगर देखेंगे तो यहाँ पर देखिए फिर से एक बार हमें नज़र आ रहा है कि धीरे धीरे स्टॉक जो है वो ऊपर जा रहा है। और अभी खास करके ये जो पीरियड है, ये देखिए ये पीरियड शुरू हो रहा है 2021 की शुरुआत से। 2021 की शुरुआत से प्राइस ऐसा इस प्रकार से ऊपर नहीं गया है, वो साइड में चल रहा है। ठीक है, ये एक चैनल चल रहा है और साइड में चल रहा है। और अभी अभी क्या हुआ है, पिछले ही कुछ दो दिनों में हम देख सकते हैं कि ये जो लेवल है इसका एक प्रकार से ब्रेकआउट अटेम्प्ट किया गया है। अगर ये एक लेवल में मार्क करूँ, थोड़ा इसको फाइन ट्यून आप कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पर बहुत सारा हिस्सा ऊपर भी आ रहा है, बट ठीक है, ये एक, ये दो और ये तीन हमें टच पॉइंट्स मिल रहे हैं। सेवन थ्री फोर के आसपास में ये ट्रेंड लाइन है और ये ट्रेंड लाइन से अभी अगर आप देखेंगे तो प्राइस जो है वो ऊपर निकल गया है। ठीक है, ये कल के दिन का कैंडल है, ऊपर निकल गया, आज थोड़ा इस प्रकार का मूव आया है। तो आ, मुझे तो लगता है करंट प्राइस में आपको इसमें एंट्री ले लेनी चाहिए HDFC Life में, क्योंकि इसका जो रेजिस्टेंस है उसको ये ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है और सक्सेसफुली ब्रेक किया भी है। कल के दिन में ही अगर हम देखें तो ये सक्सेसफुल ब्रेकआउट हो चुका है। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ब्रेकआउट हो चुका है और आ, इतना बड़ा मूव जो कल का हुआ था उसके बाद में अभी ये थोड़ा आज का मूव जो है वो थोड़ा रिस्ट्रिक्टेड है, ठीक है। तो ओवरऑल बुलिश स्टॉक है, देखना ही नहीं है। दोनों तरफ से पॉजिटिव एक न्यूज़ भी है और साथ में ये भी चीज़ हो रही है, तो ये दोनों चीज़ें अगर हम पकड़ें तो मुझे लग रहा है कि ये स्टॉक काफ़ी अच्छा रिटर्न्स आपको दे सकते हैं। ये दोनों भी stocks हो गए, साथ ही में Nifty में तो बढ़िया मूव्स आ रहे हैं। तो दोस्तों अगर आपको वैल्यू एडिशन हुआ होगा, लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और अगर आप नए हैं चैनल के ऊपर में तो ज़रूर आप बेल आइकन को भी इनेबल करें, क्योंकि हम हर मंगलवार, शुक्रवार और रविवार को नया वीडियो लेकर के आते हैं इस चैनल के ऊपर में। बहुत बहुत शुक्रिया। बाकी हमारे जो सोशल मीडिया लिंक्स है, podcast है और इंग्लिश का यूट्यूब चैनल है, उसको भी रेफर ज़रूर करिए। धन्यवाद और जल्द मिलूंगा आपसे।